iPhone 15 Pro या Pro Max खरीदने का सोच रहे हो तो रुक जाओ, बहुत सारे नए प्रॉब्लम्स निकल के आ रहे हैं बाहर। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित। टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन और कोई नया सीखना चाहते हो तो ये चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए। तो iPhone 15 Pro and Pro Max में लॉन्च डे बग्स एंड कुछ प्रोडक्शन इश्यूज भी देखने को मिल रहे हैं लोगों को। तो कुछ लोगों को जो प्रॉब्लम्स आ रही है उनमें सबसे पहला जो प्रॉब्लम आ रहा था that is bugs उनको देखने को मिल रहे थे, जिसके वजह से आईफोन फ्रीज हो जा रहा था ड्यूरिंग सेटअप। सेकंड प्रॉब्लम जो कुछ लोग फेस कर रहे थे that is iOS 17 काफी लैगी चल रहा था iPhone 15 Pro and Pro Max में। तीसरा प्रॉब्लम है उसका टाइटेनियम। अब टाइटेनियम है तो अच्छी चीज, तो अब टाइटेनियम से कैसे प्रॉब्लम हो सकता है? तो अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हो टाइटेनियम पे काफी फिंगरप्रिंट मार्क्स रह जा रहे हैं, जिसके वजह से और भी ज्यादा गंदा लग रहा है। अब मैं जानता हूं कि आप कवर में डाल के अपना आईफोन यूज कर सकते हो, लेकिन टाइटेनियम के लिए इतना ज्यादा पैसे हम पे कर रहे हैं तो हम कोई भी प्रॉब्लम क्यों चलाए। चौथा जो प्रॉब्लम है, यूट्यूबर जेरी रिग एवरीथिंग ने iPhone 15 pro max को थोड़ा सा बेंड करने की कोशिश की तो उस आईफोन का बैक ग्लास ब्रेक हो गया। कहने का मतलब ये फोन इतना स्ट्रांग नहीं कंपेयर टू दूसरे फोन्स। तो ये एक बहुत ही दुख की बात है कि आप इतना महंगा फोन लेके आते हो एंड थोड़ा सा बेंड करने से कंप्लीटली क्रैक हो जा रहा है। अब मैं समझता हूं कोई भी नया आईफोन लेके आएंगे तो उसको बेंड करने की तो कोशिश नहीं करेंगे, लेकिन कहने का मतलब ये इतना स्ट्रांग नहीं है एंड हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इस फोन को एटलीस्ट इतना तो स्ट्रांग होना चाहिए कि छोटे से बेंड से क्रैक ना हो जाए। तो भले ही हम जानबूझ के इसको बेंड नहीं करेंगे, लेकिन फोन कहीं गिर गया, पॉकेट में बेंड हो गया, ये छोटे छोटे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं इस पर्टिकुलर फोन में। एंड पांचवा जो मेन प्रॉब्लम है that is overheating. काफी सारे लोग iPhone 15 Pro and Pro Max में overheating का कंप्लेन कर रहे हैं। तो काफी लोगों ने कंप्लेन किया कि वो जब अपने फोन से कोई भी गेम्स खेल रहे होते हैं या फिर कोई हाई क्वालिटी 4K recording कर रहे होते हैं या फिर नॉर्मल एप्पल के चार्जर से चार्ज कर रहे होते हैं, इन सारी सिचुएशन में दोनों फोन ओवरहीट हो रहे हैं। अच्छा, इतना ही नहीं, कुछ लोगों ने यह भी कहा है कि ओवरहीट इतना हो रहा है कि हाथ में उस फोन को पकड़ भी नहीं पा रहे हैं। तो एप्पल एनालिस्ट मिंग-ची कुओ के हिसाब से जो overheating हो रहा है उसके हाई चांसेस ये लग रहे हैं कि आईफोन मेकर ने कुछ कॉम्प्रोमाइज किया उस डिवाइस के थर्मल सिस्टम डिजाइन में। तो इन दोनों आईफोन्स को इसने लाइट वेट तो कर दिया, लेकिन उसके साथ एक बड़ा सा प्रॉब्लम खड़ा कर दिया, that is reduce heat dissipation area. And titanium frame के वजह से इसका जो थर्मल एफिशिएंसी है वो भी रिड्यूस हो चुका है। तो कहने का मतलब टाइटेनियम का जो फ्रेम है उस हीट को अच्छी तरह कंट्रोल नहीं कर पा रहा है कंपेयर टू आपको जो प्रीवियस वाले फोन में स्टेनलेस स्टील मिलता था। तो स्टेनलेस स्टील ये काम में थोड़ा सा बेटर जरूर है कंपेयर टू टाइटेनियम। अब टाइटेनियम का जो फ्रेम है वो ठीक से हीट को रिलीज नहीं कर पा रहा है, तो बचा कौन सा एरिया, जो रियर ग्लास है वो ही बचा। अब रियर ग्लास का जो एरिया है वो इतना इनफ नहीं है उस हीट को रिलीज करने के लिए, जबकि पुराने जो आईफोन जिसमें स्टेनलेस स्टील आता था उनमें हीट को रिलीज करने के लिए आपको चारों साइड से ऑप्शन मिल जा रहा था, लेकिन अब नए फोन में ये ऑप्शन नहीं मिल पा रहा है क्योंकि इनमें टाइटेनियम फिनिश है। अब अगर आपको याद हो तो 2021 में कुओ ने एक टिप दिया था कि हो सकता है एप्पल अभी काम कर रहा है एक वेपर चैम्बर कूलिंग सिस्टम पे। अब ये सिस्टम अगर वो iPhone 15 Pro and Pro Max में डाल देता तो लोगों को जो overheating का प्रॉब्लम फेस हो रहा है वो शायद थोड़ा कम फेस हो। तो ये बात सही है कि एप्पल काफी सारी चीजों पर रिसर्च कर रहा है, लेकिन जिस चीज पे रिसर्च कर रहा है वो अगर इस वाले मॉडल में डाल देता तो काफी बेनिफिशियल हो जाता लोगों के लिए। ऑफकोर्स फ्यूचर में आपको ये टेक्नोलॉजी देखने को मिल सकती है, लेकिन जरूरत हमको अभी है। सो कहने का मतलब iPhone 15 Pro and Pro Max में ये सब प्रॉब्लम्स तो है ही, plus on top of that उसके ऊपर A17 की चिप आ जाती है। अब A17 की चिप को हम ब्लेम नहीं कर सकते, लेकिन सिंस ये चिप काफी पावरफुल है तो ये सब प्रॉब्लम्स के वजह से वो फोन और भी ज्यादा ओवरहीट हो रहा है। तो अब एप्पल के पास दो सॉल्यूशंस है। सॉल्यूशन नंबर वन, ये दोनों ही फोन्स पूरे मार्केट से वो रिकॉल कर ले, उसको रेक्टिफाई करे एंड फिर जाके वापस भेजे। तो ये तो चांसेस बहुत ही कम है, एप्पल ऐसे बिल्कुल नहीं करेगा। तो फिर ऑप्शन रहता है दूसरा वाला, दैट इज सॉफ्टवेयर अपडेट के थ्रू इस वाले प्रॉब्लम को सॉल्व करे। अब सॉफ्टवेयर अपडेट के थ्रू overheating को सॉल्व करने का एक ही तरीका है, दैट इतना पावरफुल जिसका प्रोसेसर है उस पावरफुल प्रोसेसर को थोड़ा सा कम पावरफुल करना पड़ेगा। तो कहने का मतलब जो पावर आपको फिलहाल देखने को मिला इन दोनों फोन्स में, वो पावर आपको देखने को नहीं मिलेगा अगर सॉफ्टवेयर अपडेट के थ्रू overheating को सॉल्व कर दिया गया तो। सो बेसिकली हमको ये चूज करना पड़ेगा कि क्या हमको एक पावरफुल फोन चाहिए या फिर ऐसा फोन चाहिए जो ओवरहीट ना हो। अब एप्पल फ्यूचर सॉफ्टवेयर अपडेट्स में इस फोन को कितना स्लो करेगा वो हमको पता नहीं, लेकिन पॉसिबिलिटी यही लग रही है कि स्लो करके इसका overheating का प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया जाए। लेकिन एक और चीज मैं आपको कह दूं कि कुछ लोगों को ये सब प्रॉब्लम्स फेस हो रहा है iPhone 15 Pro and Pro Max में, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सारे यूजर्स को ये सेम प्रॉब्लम हो रहा है। तो कुछ यूजर्स ऐसे भी है जिनको ये सब प्रॉब्लम्स नहीं हो रहे एंड कुछ यूजर्स ऐसे जिनको ये सब प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। अब मेरे को अगर आप पूछो कि मैं ऐसे सिचुएशन में क्या करूंगा, तो आइडियली मैं ये करूंगा, मैं वेट करूंगा, मैं देखूंगा बाकी यूजर्स का क्या आउटकम है, उनको क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस हो रहे हैं, क्या एप्पल इनका सॉल्यूशन लेके आ रहा है या फिर ये सब problems over a period of time solve हो जा रहे हैं, उसके बाद ही मैं कोई भी डिसीजन लूंगा। लेकिन इन आइदर केस चांसेस बहुत कम है कि मैं iPhone 15 Pro and Pro Max लूंगा। अब आप ये सब प्रॉब्लम सुनने के बाद क्या करने वाले हो, क्या आप iPhone 15 Pro and Pro Max लोगे या फिर रादर आप iPhone 15, 15 प्लस या फिर पुराना कोई भी iPhone 14 या फिर iPhone 13 के लिए जाओगे। तो मेरा ये वीडियो बनाने का एक ही ऑब्जेक्टिव है, दैट इज आपको जागरूक करने के लिए। ये इंफॉर्मेशन जानने के बाद आप क्या करोगे कमेंट करके मुझे जरूर बताना। लेकिन उसके पहले वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करिए, चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहिए ologyntech in hindi, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।